हेलो प्रेंश रादे रादे तो देखे प्रेंश आज हम लड्डू गोपाल जी के लिए ये बहुत ही तुक्तूरस सी नैप्पी वाली द्रेश बनाएंगे आप देख सकते हैं इसको पॉटन के फैबरिक से बनाया हुआ है इसको बहुत ही इजली आप बना सकते हैं तो सब्स कर लेंगे ये नैपी को नीचे से लाकर इस तरफ से तोरी को इस तरह इसमें नैपी वाली ये दीचे लूप बनाया हुआ उसमें डालेंगे इसको इस तरह प्रोस करके पीछे को ले जाते हुए इसमें बांद देंगे देखे फ्रेंस ये लट्टो गोपाल जी को हमने ये ड्रस पैना दिया है ये देखे बिलकुल पीछे से कबर है ये कॉटन का फैब्रिक कप है इसको लंबाई साड़े चार इंच है और चौडाई भी इसकी साड़े चार इंच है ये चौकोर पीस में एक कपड़ा है इसको दो तरब से ये सीधा हो है ये उल्टा उल्टे की तरब से इसको किनारे किनारे से मोड़कर सिलाई लगा देंगे इस तरह है एक इस साइट से और इस साइट से ये दो भाब खुले रहेंगे कि इसमें प्लेट लगाएंगे दो इस तरब लगाएंगे कर-दो इस तरफ इदर और इस सेंटले वीच हो बीच की तरफ रखेंगे एक प्लेट और लगाएंगे इस तरह इस तरह है पिर इस चाहिए इस तरह इसके बघल से लगाए गप्रों फिर एक प्लेट और लगाएंगे इस तरह उसमें छिलाई नहीं लगा देगेुं कर दो कि कि इस तरह इस प्लेट इस तरह दोनों दरब से डाल लिया है दो इधर से दो इधर से अब इसको सीधा करके कट लेंगे प्लेट लगाने की बाद में कमर की टोटल लंबाई देखें तो चार इंच है तो इसमें एक बेल्ट लगाने के लिए इसका पांच इंच का कपड़ा लेंगे और और पांच इंच लंबा इसमें आधा इंच इस तरफ से इस तरह लगा के इसमें सिलाई लगा देंगे इसमें जोइंट करने के बाद में इसमें इस तरफ से मोड़ेंगे और आधा इंच इस तरफ से मोड़ेंगे फिर एक बार इस तरफ फोल्ड करेंगे फिर इस तरह सिलेंगे इसके बीच में यह डोरी लगाएंगे इस तरह ये टोरी बीच में ध्यान देना कि ये टोरी सिलने न पाए इस तरह खिजकती रहेगी तो बांधने में आसानी होगी इसको इस तरह सिलाई करते हैं कि अधर बीच में पोना निकला है इसमें 1.5 इंच की एक लूप लगा देंगे इस तरह डोरी बना कि इसमें उल्टे सरज से इस तरह इसमें ज्यांट कर देंगे कि इसकी चोली बनाने के लिए 1.5 इंच चोड़ी पट्टी लेंगे और 8.5 इंच की लंबाई लेंगे इसको इस तरह यह उल्टा है यह सीधा है यह उल्टा तरक करके इसमें शिलाई लगा देंगे की इसे सीधा करने के बाद में अए इसको सीधा करने के बाद में इसको बीच से बैख और कर अ काट लेंगे बराबर बराबर दोह इस्टों में कटिंग कर लेंगे अब इनको एक की उपर एक रखते इस तरह क्रोस करते हुए इसमें सिलाई लगा देंगे इस तरह के ट्रस बनकर तयार हो गई है